डिसिजन एंड डिलेमा दोनों साथ साथ चलते हैं कभी आप कुछ खरीदने जाएं मार्केट में कुछ भी कपला खरीदने जा रहे हैं या मालीजे कार खरीदने जा रहे हैं आप एक चलेगा कि आप किसी भी कार को लेनी की स्थिति में नहीं है दो आप भी पोलेंगे कि मारूती ले लिए सर लो मेंटेनेंस मेंटेनेंस आई नहीं हाई माइलेज एक लीटर 500 किलो मीटर आपने का 500 अरे मतला ज्यादा दे रही है और मिटल क्लास के लिए तो बड़ी अच्छी है आप दूसरे आगने से मिले आरे उसने का मारूती से मिटल क्लास कार सी दशेप ऑफ वगन आर देखने में चीनल थी हुंड़ई लीजे आप हुंडई आप क्रेटर आपने अच्छा बाई क्रेटर ले ले प्विर आप तीस और अगर आपने दस लोगों से बात किया, तो अगले छे महीने आप कार नहीं ले पाएंगे। सबसे पहली मिस्टेक जो हम सभी करते हैं, हम सभी, ऐसा नहीं आप, हम सभी करते हैं, जब भी, whenever you are going for a big game, जब आप बड़े खेल खेलते हैं, बड़े, तो जो first important thing which you require in your life is decision, it should be your decision, आपका decision, and every decision has two aspects, victory and loss, 98% people they don't want loss, वो हारना तो चाहते ही नहीं, वो जो हारना नहीं चाहते, इससे वो खेल नहीं बात है, हिंडिय पाकिस्तान का मैच हुआ recently, पाकिस्तान की टीम बुरी थोड़ी है, pressure, इतना अच्छा खेल रहे हैं, इनके पास इतने अच्छे खिलाली है, खिलाली जारी तर दोनों तरफ अच्छे अच्छे, बंगलादेशी कोई pressure नहीं, 380 पलस का target, chase करना शुरू किया बंगलादेशी उन्हें, 340, क्योंकि बंगलादेशी टीम के पास कोई pressure नहीं है, उसको सिर्फ perform करना है, उसको इस बात का डर नहीं कि हम हार जाएंगे, उनको पता है कि हम ऐसे ही हारे हुए, हम जीतेंगे तो इंक्वारी हो जाएगी तुम जीत कैसे गए, बंगलादेशी ने जब ऑसेलिया को हराया तो उसके प्लेयर ने कहा कि हम आज बड़े डरे हुए, तो जेनरलिस ने कहा क्यों, बोले अब हमारे उपर इंक्वारी होगी, कि तुम जीते कैसे, उन्हें हारने का डरी नहीं है, पहली important चीज, decision, अगर आप बड़े गेम खिलन से जा रहे हैं, तो सबसे पहली चीज जो है, पर यह अच्छी लगी शास्त्री साब की मुझे, decision, दूसरी चीज, अगर आप हारने से डरते हैं, तो फिर खेली हैं मत, क्योंकि दोनों aspect हैं, victory and loss, ऐसा कुछ होता नहीं, और बड़े गेम का फाइदा यह है, कि loss जैसे कोई चीज ही नहीं होती, आप हारते हैं ही नहीं, आप सिर्फ सीखते हैं, success requires understanding of the requirement, अब यह requirement क्या है, पहली requirement, first requirement, education is a eligibility, you are a graduate, you are eligible and all the 10 lakh are educated, you are getting my point, education is a eligibility and all the 10 lakh aspirants are eligible, then what is the requirement in that, requirement is knowledge, these two words are very different, education and knowledge, education means information, knowledge means understanding, मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ छोटी सी, बीरबल, सभी नहीं नाम सुनाओ का बीरबल का, तो बीरबल का और इतनल नाम था, महेश दाश, अटबर ने बड़ा सुन रखा था उनके बारे में, कि बहुत talented आदमी और बहुत smart आदमी, तो अटबर ने महेश दाश को अपने दर्वार में बुलाया, एंट ने ये सट तो इस कोटियर, उनों ने अपनी दर्वारियों से कहा, कि I want this man to be the part of the court, मैं चाहता हूँ कि ये आदमी दर्वार का हिस्सा बने, तो pre-modern world जो है, जैसे आज modern world है, as a pre-modern world, ancient and medieval world, उसमे एक लॉव था, कि only the people from the royal background, रोयल, सिर्फ वो सारे लोग, जो राजा के खानदान से हैं, शाही, बस वही दर्वार में बैठेंगे, तो वेन अखबर सेट कि I want वीरबल to be in the court, the court here is immediately stood up, मुला तो प्याजा है, immediately got up, अरे उसने का, नहीं सरकार, आप कानून नहीं तोड़ सकते, दर्वार में सिर्फ और सिर्फ शाही लोग बैठेंगे, अखबर ने कहा कि, कोई रास्ता निकाली है, तो मुला तो पहज़े ने कहा कि सर्फ रास्ता तो निकल जाएगा, पर शर्थ है, कि अगर महेश दाश उस रास्ते पे चल नहीं पाए, तो लाइफ इंप्रिजन्मेंट, उम्र कैद, अखबर टर्ण तो वेड़्स वीरबल, कि शर्थ मन्जूर है, हम वीरबल ने कहा सर मन्जूर है सर, एकदम मन्जूर है, अब देखिये, वीरबल रिस्क ले रहा है, सी थे सेकंड पार्ट, हम रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, 98% परसेंट पीपल इन इस वर्ल, दे दोंट वांट टेक रिस्क, बट दे वांट तो राइस, विच इंपॉसिबल, अगर आप हमाले पर चड़ना चाहते हैं, माउंट आवरेस पे, तो देर इस अल्वेस रिस्क आफ आफ एवलांचेज, बरफीले तूफान, हो सकता आप लॉट के ना आए, खातम, आपका रिस्क नहीं लेना, तो आप अरवली पे चड़ जाहिए, दस मिर्ट में उपर, पंदरा मिर्ट में नीचे, वैनेवर यूँ वांट टो राइस वैनेवर, पहला सबसे इंपोर्टेंट सद्धानती है, कि यू शुड बी रेडि टेक दर रिस्क, और अगर आप हारे, तो सजा मिलेगी, आप कहते हैं साब मुझे खत्रा नहीं लेना साब, स्ट्रेस नहीं लेना, I don't want to take stress, सार अगर आपको स्ट्रेस नहीं लेना, जिसको भी नहीं लेना, बुलें मैं तनाव बरदाश नहीं कर सकता, अब धौले साब 2611 में, महरास्ता नुमबई में थे, आप समझ सकते हैं इनकी mental स्थिती, लोग भाग रहे हैं, killing हो रही है, पर यह नहीं भाग सकते थे, he was an officer, he was responsible for the safety and protection of that area, इनका driver भाग सकता था, किसा हम जा रहे हैं साब, आप देख लो, जितने लोगों को तनाव नहीं चाहिए, जितने चुनावतियां और जहां चैलेंज हैं वहां तनाव हैं, मेरे एक साब ने मुझे आखा का सर, मुझे स्ट्रेस नहीं चाहिए, हाँ मैंने का तो ठीक है, अच्छी है, मतले, चपरासी बंजा, चपरासी बाहर बाहर बैठा हुए, जो भी मिलने का साब से आएगा, पांचोर रुपरे देगा, कि दखो साब क्या कर रहे, कि दखो साब क्या कर रहे, कि साब तो दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे देख रहे, और अगर दस लोग DM से आप से मिलने आए, तो पांच हजार उपर पर दे, चपरासी, वन लाग फिफ्टी थाउसन पर बंद, वन लाग फिफ्टी, और तीस हजार सेलरी, वन लाग एट्टी, सार कोई स्ट्रेस ही नहीं सर, पहली इंपोर्टन चीज, जब आप डिसिजन लेते हैं, यू शुड नाट बी अफ्रेड ओफ रिस्क, और जब आप हारेंगे, तो लोग आपके उपर हसेंगे, इट से नैच्छल फिनोमेना, हम हारने से नहीं डरते, हम डरते हैं कि पडोसी क्या कहेगा, हारने का दुख नहीं है, हसने का, पर आप जितने भी महान, प्रॉफेट्स, जितनी बड़ी बड़ी परसनाल्टी, मैं इस रूम में पिछली बार आया, मैंने इतनी सारे लोगों को देखा, और इन सब लोगों में, जितने भी लोग हैं, इफ आप इनकी बैक हिस्त्री देखें, इनकी पूरी लाइफ चालेंज, जोटी पफूले, फ्रम पूना ओली, पाइनियर अफ एजुकेशन फ़र लोवर क्लास और वोमन, रिस्क तो लेना ही आपको, और जवाब गिरेंगे, मैंने का लोग हासेंगे, और जब आप जीतेंगे, वही जो लोग हास रहते, वो माला लेके पहुँच जाएंगे, रोते हुए, आपने काएगा, रो रहा हूँ, मुझे आप खुशी के आशु है, आशु वह भी खुशी के, तो बीरबल ने पहला काम किया, रिस्क लिया, अगर आपने वो मूवी देखी होगी, जो था अगबर, तो इस सीन इस प्रेजन इन देट मूवी, तो मुलादू प्याजा सेज तो अगबर की, तो मुलादू प्याजा ने कहा है, कि बीरबल ये बताओ, महेश, कि मेरे दिमाग में चल क्या रहा है, अब मैं आप से पूछूं कि मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, या आप मुझे से पूछे कि मेरे दिमाग में चल क्या रहा है, तो यह मैं कैसे पता सकता हूं आपके दिमाग में क्या चल रहा है। पर मौलाना आस्ट कि बताओ मेरे दिमाग में क्या चल रहा है। And then Beerbal says कि सर मुझे पता है आपके दिमाग में क्या चल रहा है। आप सोच रहें कि अकबर अमर हो जाएं। आप सोच रहे कि Aqbar कयामत तक शाशन करें. आप सोच रहे कि Aqbar की 10체 हजार बीवियां हो. Aqbar turned towards Mullah तु प्याजा. की सही कह रहा है? Mullah started laughing. की sir एक्दम सही कह रहा, sir यही सुच रहाता मैं. Sir this is called as understanding. Answering. जितने बड़े गे में जितने भी decision decision is followed by risk eligibility the people who are sitting here they all are eligible possibly all those who have come for the seminar possibly they all are eligible difference कहा है requirement education सब के पास है difference कहा है knowledge knowledge